हेलो दोस्तों, Tayari Karlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे हिंदी साहित्य के 250 महत्वपूर्ण प्रश्न। ऐसी ही एक वीडियो हमने इससे पहले देख ली है। यह 250 हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और Tayari Karlo के साथ तैयारी करते रहें। दोस्तों, यदि आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर या फिर चैनल में जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप हिंदी साहित्य, hindivyakaran या हिंदी गद्य विधाओं से संबंधित अन्य वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में या चैनल के वीडियो में जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों, पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। पहला सवाल है, मात्रिक समछंद है। मात्रिक समछंद कौन सा है? उत्तर है तोमर, चौपाई, श्रृंगार, रोला, रूपमाला, गीतिका, हरि गीतिका, सोरठा, उल्लाला। अगला प्रश्न है, मात्रिक विषम छंद है कौन सा है? उत्तर है कुंडलियां, दोहा, रोला, छप्पय। अगला प्रश्न है, किसको पुकारें यहाँ रोकर अनन्य, बीच चाहे जो करो शरण्य, शरण तिहारे हैं में छंद है। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा छंद है? उत्तर है कवित्त छंद। अगला प्रश्न है, दिवस का अवसान समीप था, यह किस चरण का छंद है? किस चरण का छंद है? उत्तर है द्रुत विलंबित छंद का। अगला प्रश्न है, पात भरी सहरी सकल सुत बारे बारे किस छंद का उदाहरण है? उत्तर है कवित्त छंद का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, मात्रिक छंद कहते हैं किसे कहते हैं मात्रिक छंद? उत्तर है मात्रिक छंद में एक मात्रा, दो मात्रा या संयुक्ताक्षर के आधार पर चरणों में मात्रा की गणना की जाती है। मात्रा संख्या का विधान होने से इन्हें मात्रिक छंद कहते हैं। अगला प्रश्न है, वर्णिक छंद की परिभाषा बताना है। वर्णिक छंद की क्या परिभाषा है? उत्तर है वर्णिक छंद में वर्णों की गणना होती है, इसके लिए गण विधान रहता है। चरण में गणों के अनुसार वर्ण रखे जाते हैं, उसी के अनुसार यति गति रखी जाती है। तो यह थी वर्णिक छंद की परिभाषा। अगला प्रश्न है, वर्ण मात्रा गति यति के नियमों से नियंत्रित रचना कहलाती है। क्या कहलाती है? उत्तर है छंद। छंद कहलाती है। अगला प्रश्न है, तीन वर्णों का समूह क्या कहलाता है? तीन वर्णों का समूह कहलाता है गण। अगला प्रश्न है, किस गण में तीनों वर्ण गुरु होते हैं? किस गण में तीनों वर्ण गुरु होते हैं? उत्तर है मगण में। अगला प्रश्न है, किस गण में तीनों वर्ण लघु होते हैं? किस गण में तीनों वर्ण लघु होते हैं? उत्तर है नगण में। अगला प्रश्न है, जहां कारण एक स्थान पर तथा कार्य अन्य स्था-, अन्य स्थान पर वर्णित किया जाए वहां अलंकार होता है। कौन सा अलंकार होता है? उत्तर है असंगति अलंकार होता है। अगला प्रश्न है, गणों की संख्या होती है। गणों की संख्या कितनी होती है? उत्तर है गणों की संख्या आठ। या, मा, ता, रा, जा, भा, ना, सा, ला, गा और मा। अगला प्रश्न है, गण में कितने वर्ण होते हैं? उत्तर है तीन। तीन गुरु होते हैं, सा, सा, सा। अगला प्रश्न है, रोला और उल्लाला के संयोग से बनने वाला छंद है। कौन सा छंद है जो रोला और उल्लाला के संयोग से बनता है? उत्तर है छप्पय छंद। अगला प्रश्न है, धीरे धीरे संशय से उठ, धीरे धीरे संशय से उठ, बड़ अपयश से शीघ्र अछोर, नभ के उर्मे उमुह मोह से फैल, लालसा से निशि भोर में अलंकार है। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है उपमा। अगला प्रश्न है, उपमा के वाचक शब्द हैं। उत्तर है समान, सम, सा, से, सी आदि। अगला प्रश्न है, उत्प्रेक्षा के वाचक शब्द हैं। उत्प्रेक्षा के वाचक शब्द कौन से हैं? उत्तर है मनु, मानो, जनु, जनहु, जानो, मनहु आदि। अगला प्रश्न है, रूपक के वाचक शब्द हैं। रूपक अलंकार के वाचक शब्द कौन से हैं? उत्तर है कोई भी नहीं। इसमें उपमेय और उपमान होते हैं। अगला प्रश्न है, सादृश्य के कारण उपमेय को निश्चय पूर्वक उपमान समझ लिया जाए तब कौन सा अलंकार होगा? तब कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है भ्रांतिमान अलंकार। अगला प्रश्न है, जड़ प्रकृति के सजीव चित्रण के लिए छायावादी कवियों ने किस अलंकार का बहुतायत में प्रयोग किया? किस अलंकार का सबसे ज्यादा प्रयोग किया था? उत्तर है मानवीकरण अलंकार का। अगला प्रश्न है, बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा घट उषा नागरी। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है रूपक और मानवीय अलंकार। अगला प्रश्न है, कपि कर कपि करी हृदय विचार, दीनही मुद्रिका डारी, तब जानी अशोक अंगार, सी हरिस उठी कर गहो में। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उत्तर है भ्रांति मान अलंकार। अगला प्रश्न है, कहते हुए यों पार्थ के दो बूंद आंसू गिर पड़े, मानो हुए दो सीपियों से व्यक्त दो मोती पड़े। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उत्तर है उत्प्रेक्षा अलंकार। अगला प्रश्न है, भजन कहो तसो भयो, भयो न एको बार, दूरी भजन जासो कहो सौ तय भयो गंवार। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उत्तर है यमक अलंकार है। अगला प्रश्न है, या मुरली मुरलीधर की अधरान न अधरान धरी अधरा न धरोंगी में अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उत्तर है यमक अलंकार। अगला प्रश्न है, तुलसी सुरेश तुलसी सुरेश चाप, कैधौ दामिनी कलाप, कैधौ चली मेरु ते कृसानुसरी भारी है। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है संदेह अलंकार। अगला प्रश्न है, धनी सूखे भरे भादो माहा, अबहू न आए सींचन नाहा। पंक्ति में अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उत्तर है विरोधाभास अलंकार। अगला प्रश्न है, लोचन सारथ करत है, तिल उपजावत नेह। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उत्तर है श्लेष अलंकार। प्रस्तुत पंक्ति में श्लेष अलंकार है। अगला प्रश्न है, मेखलाकार पर्वत अपार, मेखलाकार पर्वत अपार, अपने सहस्त्र द्रग सुमन फाड़, अवलोक रहा था बार बार, नीचे जल में निज महाकार। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है, नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अध खुला अंग, खिला हो यो बिजली का फूल, मेघवन बीच गुलाबी रंग। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। कौन सा है? उत्तर है उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा व रूपक अलंकार।
अगला प्रश्न है, निदंक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, बिनु पानी साबुन बिना निर्मल करत सुभाए। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है, कौन सा अलंकार है? उत्तर है विभावना अलंकार है। अगला प्रश्न है, बिनु पद चले, बिनु पद चले सुने बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है विभावना अलंकार है। अगला प्रश्न है, शरद सरोह शरद सरोरुह नैन तुलसी भरे स्नेह जल में। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है, कौन सा अलंकार है? उत्तर है रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है, पीपर पात सरिस मन डोला, पीपर पात सरिस मन डोला पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है उपमा अलंकार। अगला प्रश्न है, रहीमन जो गति दीप की, रहीमन जो गति दीप की कुल कपूत गति सोए, बारे उजियार बारे उजियारे लगे बढ़े अंधेरे होए। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है श्लेष अलंकार। अगला प्रश्न है, उन्नत हिमालय से धवल, उन्नत हिमालय से धवल यह सुरसरी यूं टूटती, मानो पयोधर से धरा के दुग्ध धारा छूटती। पंक्ति में अलंकार है, कौन सा अलंकार है? उत्तर है उत्प्रेक्षा अलंकार। अगला प्रश्न है, जय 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 गिरिराज किशोरी, जय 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 गिरिराज किशोरी, जय महेश मुखचंद्र चकोरी। पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है, है बिखेर देती वसुंधरा, है बिखेर देती वसुंधरा, मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता है उनको सदा सवेरा होने पर। पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है मानवीकरण अलंकार। प्रस्तुत पंक्ति में मानवीकरण अलंकार है। अगला प्रश्न है, जानी श्याम, जानी श्याम घनश्याम को नाची उठे वन मोर। पंक्ति में अलंकार है, कौन सा अलंकार है? उत्तर है भ्रांतिमान अलंकार। अगला प्रश्न है, मुनि तापस जिनते दुख लहिये ते नरेश बिनु, पावक दही में अलंकार है। कौन सा अलंकार है पंक्ति में? उत्तर है विभावना अलंकार।
अगला प्रश्न है, सारी बिच नारी है कि नारी बिच सारी है, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है। पंक्ति में अलंकार है, कौन सा अलंकार है? उत्तर है संदेह अलंकार। अगला प्रश्न है, शरद सरोरु शरद सरोरु नैन तुलसी भरे स्नेह जल में, प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है, धीरे धीरे हिम आच्छादन हटने लगा धरातल से, जगी वनपस जगी वनस्पतियां अलसाई मुख धोती शीतल जल से, पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है मानवीकरण अलंकार। अगला प्रश्न है, बढ़त बढ़त संपत्ति सलिल मन सरोज बढ़ जाए, घटत घटत फिर ना घटे बरु समूल कुम हिलाए। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है, इस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उनका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है उत्प्रेक्षा अलंकार है। अगला प्रश्न है, भ्रांतिमान भ्रांतिमान विरोधाभास विभावना व श्लेष में अर्थालंकार नहीं है। कौन सा है जो अर्थालंकार नहीं है? उत्तर है श्लेष। श्लेष अलंकार अर्थालंकार नहीं है। अगला प्रश्न है, जहां काव्य में चमत्कार जहां काव्य में चमत्कार अर्थ पर आश्रित होता है वहां अलंकार होगा। कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है अर्थालंकार होगा, वहां अर्थालंकार होगा। अगला प्रश्न है, सोहत ओढ़े पीठ पट सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रभात। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है उत्प्रेक्षा अलंकार है। अगला प्रश्न है, पानी केरा बुदबुदा अस मानुष की जात, पानी केरा बुदबुदा अस मानुष की जात, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है उपमा अलंकार। अगला प्रश्न है, ऊंचे घोर मंदर के ऊंचे घोर मंदर के अंदर रहनवारी, ऊंचे घोर मंदर के अंदर रहाती है। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है यमक अलंकार। अगला प्रश्न है, यो यो बुड़े श्याम रंग यो यो बुड़े श्याम रंग त्यों त्यों उवल होए, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है विरोधाभास अलंकार। अगला प्रश्न है, वह इष्ट देव के मंदिर की, वह इष्ट देव के मंदिर की पूजा सी, वह दीप शिख सी शांत भाव में लीन। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार है। उत्तर है उपमा अलंकार है। अगला प्रश्न है, सुहाग के नूपुर के रचयिता हैं। सुहाग के नूपुर के रचयिता कौन है? उत्तर है अमृतलाल नागर। अगला प्रश्न है, कौन सी भाषा ऑस्ट्रिक समूह से संबंधित है? कौन सी भाषा ऑस्ट्रिक समूह से संबंधित है? जवाब है खासी भाषा। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन हैं? पृथ्वीराज रासो महाकाव्य के रचनाकार हैं चंद बरदाई। अगला प्रश्न है, घनिष्ठ की शुद्ध उत्तरावस्था, घनिष्ठ की शुद्ध उत्तरावस्था कौन सी है? उत्तर है घनिष्ठतर। अगला प्रश्न है, झरना जो कि काव्य संग्रह है के रचनाकार कौन है? उत्तर है झरना के रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम संख्या में भाषाएं बोली जाती हैं? सबसे ज़्यादा भाषाएं किस देश में बोली जाती हैं? उत्तर है सबसे ज़्यादा भाषाएं भारत देश में बोली जाती हैं। अगला प्रश्न है, भूषण किस रस के कवि हैं? भूषण प्रमुखता किस रस के कवि हैं? उत्तर है वीर रस के। अगला प्रश्न है, हिंदी को राजकीय भाषा, कार्यालय की भाषा, हिंदी को राजकीय भाषा या कार्यालय की भाषा कब घोषित किया गया? उत्तर है 26 जनवरी 1965 को। अगला प्रश्न है, मनुष्य के आचरण के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही होते हैं, बुद्धि नहीं, यह कथन किसका है? प्रस्तुत कथन किसका है? उत्तर है रामचंद्र शुक्ल जी का है। प्रस्तुत कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। अगला प्रश्न है, खड़ी बोली, खड़ी बोली का अरबी फारसी में रूप है, क्या है? उत्तर है उर्दू भाषा। अगला प्रश्न है, निर्गुण भक्ति काव्य, निर्गुण भक्ति काव्य का प्रमुख कवि कौन है? उत्तर है कबीर दास। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश भाषा के प्रथम व्याकरणाचार्य थे। अपभ्रंश भाषा के प्रथम व्याकरणाचार्य कौन थे? उत्तर है हेमचंद्र। अगला प्रश्न है, उर्दू, उर्दू किस भाषा का शब्द है? उत्तर है उर्दू तुर्की भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय भाषाओं में कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा की उत्पत्ति नहीं है? कौन सी भाषा है जो द्रविड़ भाषा की उत्पत्ति नहीं है? उत्तर है मराठी भाषा। अगला प्रश्न है, देवनागरी लिपि, देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? उत्तर है देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। अगला प्रश्न है, निराला, निराला के राम तुलसीदास के राम से भिन्न और भवभूति के राम के निकट हैं, यह कथन किसका है? यह कथन किस हिंदी आलोचक का है? उत्तर है डॉक्टर रामविलास शर्मा जी का है। अगला प्रश्न है, हिंदी के किस समाचार पत्र में, हिंदी के किस समाचार पत्र में खड़ी बोली को मध्य देशीय भाषा कहा गया है? किस समाचार पत्र में? उत्तर है बनारस अखबार में। अगला प्रश्न है, आसमान पर चढ़ाने का अर्थ है, आसमान पर चढ़ाने का अर्थ क्या होता है? उत्तर है अत्यधिक प्रशंसा करना। अगला प्रश्न है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को कैसा कवि माना जाता है? कैसा कवि माना जाता है? उत्तर है क्रांतिकारी कवि। अगला प्रश्न है, पल्लव के रचयिता कौन हैं? उत्तर है पल्लव के रचयिता सुमित्रानंदन पंत जी हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपन्यास जैनेन्द्र कुमार द्वारा रचित है? कौन सा उपन्यास है जो जैनेन्द्र द्वारा रचित है? उत्तर है, किसी एक उपन्यास का नाम बताना है, उपन्यास का नाम है परख। अगला प्रश्न है, कामायनी, कामायनी किस प्रकार का ग्रंथ है? उत्तर है कामायनी एक महाकाव्य है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस रचना की सर्वाधिक, किस रचना की सर्वाधिक टीकाएं लिखी गई हैं? उत्तर है बिहारी सतसई की सर्वाधिक टीकाएं लिखी गई हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे पहले, निम्नलिखित में से सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? किसने लिखी? उत्तर है राजेंद्र प्रसाद जी ने लिखी। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा की बोलियों के आधार पर छत्तीसगढ़ की बोली है, किस प्रकार की बोली है? हिंदी भाषा बोलियों के आधार पर छत्तीसगढ़ की बोली पूर्वी हिंदी बोली है। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उतंड मार्तंड किस सन में प्रकाशित हुआ था? उत्तर है सन 1826 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती हैं? आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती हैं? उत्तर है क्षेत्र विशेष से संबंधित होती हैं। अगला प्रश्न है, छायावाद के प्रवर्तक का नाम क्या है? छायावाद के प्रवर्तक का नाम क्या है? उत्तर है जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य का इतिहास की अधिकांश सामग्री पुस्तकाकार प्रकाशन के पूर्व हिंदी शब्द सागर की भूमिका में छपी थी। इस भूमिका में उसका शीर्षक क्या था? उत्तर है हिंदी साहित्य का विकास। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम किस आलोचक ने अपने किस ग्रंथ में देव बड़े हैं कि बिहारी विवाद को जन्म दिया? किस आलोचक ने? उत्तर है मिश्र बंधु हिंदी नवरत्न में। अगला प्रश्न है, अंग्रेजी भाषा को भारत में शिक्षा के माध्यम से आरंभ किया गया, किसके द्वारा किया गया था? उत्तर है लॉर्ड मैकाले के द्वारा। अगला प्रश्न है, पद्मावत किसकी रचना है? पद्मावत के रचनाकार कौन है? जवाब है मलिक मोहम्मद जायसी। अगला प्रश्न है, हंस जवाहिर, हंस जवाहिर रचना किस सूफी कवि द्वारा रची गई थी? उत्तर है कासिम शाह द्वारा। अगला प्रश्न है, देखन जो पाऊं तो पठाऊं जमलोक हाथ, दूजो न लगाऊं वार करूं एक कर को, ये पंक्तियां किस कवि द्वारा सृजित हैं? यह पंक्तियां किस कवि द्वारा रचित हैं? उत्तर है नाभादास द्वारा। अगला प्रश्न है, अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ भक्त कवि कौन है? उत्तर है अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ कवि सूरदास जी हैं। अगला प्रश्न है, तुलसीदास का वह ग्रंथ कौन सा है जिसमें ज्योतिष का वर्णन किया गया है? कौन सा ग्रंथ है? उत्तर है रामाज्ञा प्रश्नावली। रामाज्ञा प्रश्नावली। अगला प्रश्न है, किस छायावादी कवि ने संवाद शैली का सर्वाधिक उपयोग किया है? उत्तर है जयशंकर प्रसाद ने। अगला प्रश्न है, भक्तमाल भक्ति काल के कवियों की, भक्तमाल भक्ति काल के कवियों की प्राथमिक जानकारी देता है। इसके रचयिता कौन थे? उत्तर है इसके रचनाकार नाभादास हैं। अगला प्रश्न है, देश में एकमात्र किस राज्य की राजधा-, राजभाषा अंग्रेजी है? उत्तर है नागालैंड। अगला प्रश्न है, दयरास किसके शिष्य थे? दयरास किसके शिष्य थे? उत्तर है रामानंद के। अगला प्रश्न है, निपख नामक आंदोलन किस धर्मगुरु ने चलाया था? उत्तर है दादू दयाल ने। अगला प्रश्न है, सिखों के दसवें गुरु कौन थे? सिखों के दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह। अगला प्रश्न है, धर्म दीक्षा विधि, धर्म दीक्षा विधि पाहुल की स्थापना किसने की? उत्तर है गुरु गोविंद सिंह ने की। अगला प्रश्न है, गुरु नानक का जन्म, गुरु नानक का जन्म स्थल तलवंडी नामक स्थान अब किस नाम से विख्यात है? उत्तर है तलवंडी नामक स्थान अब ननकाना साहिब के नाम से विख्यात है। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस नामक ग्रंथ की रचना, रामचरितमानस नामक ग्रंथ की रचना किसने की है? उत्तर है तुलसीदास ने। अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर है तुलसीदास जी का जन्म बांदा जिले के राजापुर गांव में हुआ था। अगला प्रश्न है, रैदासी, रैदासी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? रैदासी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? उत्तर है रैदास जी ने। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के प्रिय भजन, महात्मा गांधी जी के प्रिय भजन जो पीर पराई जाने रे के रचयिता कौन है? उत्तर है नरसिंह मेहता जी हैं। अगला प्रश्न है, नरसिंह मेहता कहाँ के प्रभु, नरसिंह मेहता कहाँ के प्रमुख संत थे? उत्तर है गुजरात के प्रमुख संत थे। अगला प्रश्न है, असम का चैतन्य किसे कहा जाता है? असम का चैतन्य किसे कहा जाता है? उत्तर है शंकर देव को। अगला प्रश्न है, मुगल शासक मोहम्मद शाह किस संप्रदाय का अनुयायी था? किस संप्रदाय का अनुयायी था? उत्तर है शिव नारायण का। अगला प्रश्न है, गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ? प्रश्न है गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? इसका उत्तर है तलवंडी में। अगला प्रश्न है, सिख धर्म, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? उत्तर है गुरु नानक जी को। अगला प्रश्न है, अमृतसर शहर का निर्माण, अमृतसर शहर का निर्माण किसने कराया था? इसका उत्तर है गुरु रामदास जी ने। अगला प्रश्न है, किस धर्म गुरु को, किस धर्म गुरु को इस्लाम न अपनाने के कारण अपना शीश कटवाना पड़ा था? किस धर्म गुरु को इस्लाम न अपनाने के कारण शीश कटवाना पड़ा था? उत्तर है गुरु तेग बहादुर को। अगला प्रश्न है, किस संत ने अपने भक्ति, अपने भक्ति संदेशों के प्रचार के लिए हिंदी का प्रयोग किया था? किस संत ने किया था? उत्तर है रामानंद ने। अगला प्रश्न है, शिवाजी के आध्यात्मिक, शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? उत्तर है शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु रामदास जी थे। अगला प्रश्न है, दासबोध, दासबोध के रचयिता कौन हैं? उत्तर है दासबोध के रचयिता रामदास जी हैं। अगला प्रश्न है, गुरु नानक का जन्म कब हुआ था? किस सन में गुरु नानक जी का जन्म हुआ था? उत्तर है सन चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध व मीराबाई के जीवन दर्शन में कौन सी मुख्य विशेषता समान थी? कौन सी मुख्य विशेषता समान थी? उत्तर है संसार का दुखपूर्ण होना। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध भक्ति रस कवयित्री मीराबाई किसकी पत्नी थी? मीराबाई किसकी पत्नी थी? उत्तर है राजकुमार भोजराज की। अगला प्रश्न है, यदि संस्कृत मातृभाषा है तो क्या मेरी मातृभाषा दस्यु भाषा है? यह किसका कथन है? प्रस्तुत कथन किसका है? उत्तर है एकनाथ का। अगला प्रश्न है, भक्त तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? उत्तर है मुगल सम्राट जहांगीर के। अगला प्रश्न है, गुरु नानक का धर्मोपदेश, गुरु नानक का धर्मोपदेश क्या था? उत्तर है मानव बंधुत्व। अगला प्रश्न है, किस भाषा को लोकप्रिय बनाने के लिए, किस भाषा को लोकप्रिय बनाने के लिए चंडीदास ने योगदान दिया? उत्तर है बंगाली भाषा को। अगला प्रश्न है, रामानुज के अनुयायी, रामानुज के अनुयायियों को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता था? उत्तर है वैष्णव। अगला प्रश्न है, बीजक, बीजक के रचयिता कौन है? उत्तर है बीजक के रचयिता कबीर दास जी हैं। अगला प्रश्न है, पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की?
उत्तर है पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना वल्लभाचार्य ने की। अगला प्रश्न है, किस संत ने ईश्वर को अपने पास अनुभव के लिए कीर्तन को अपना माध्यम, अनुभव के लिए कीर्तन को अपना माध्यम बनाया? उत्तर है चैतन्य महाप्रभु ने। अगला प्रश्न है, अद्वैतवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अद्वैतवाद का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था शंकराचार्य ने। अगला प्रश्न है, भक्ति आंदोलन के दौरान असम में भक्ति आंदोलन को किसने चलाया? किसने चलाया था? उत्तर है शंकर देव ने। अगला प्रश्न है, कबीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? कबीरदास की मृत्यु कहाँ हुई थी? उत्तर है मगहर, संत कबीर नगर, उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला? किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? उत्तर है संत ज्ञानेश्वर की शिक्षाओं द्वारा। अगला प्रश्न है, भक्ति आंदोलन को दक्षिणी भारत से लाकर उत्तर भारत तक प्रचारित करने वाले कौन थे? उत्तर है रामानंद। अगला प्रश्न है, चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से जुड़े थे? चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से जुड़े थे? उत्तर है गौड़ीय संप्रदाय। अगला प्रश्न है, भक्ति आंदोलन के प्रतिपादक कौन थे? भक्ति आंदोलन के प्रतिपादक थे? उत्तर है रामानुज आचार्य, रामानुजाचार्य। अगला प्रश्न है, पंजाब में भक्ति आंदोलन के जनक, पंजाब में भक्ति आंदोलन के जनक कौन थे? उत्तर है गुरु नानक जी। अगला प्रश्न है, कबीर के गुरु कौन थे? कबीर दास जी के गुरु कौन थे? उत्तर है रामानंद थे। अगला प्रश्न है, कबीर का जन्म कहाँ हुआ? उत्तर है कबीर जी का, कबीर दास जी का जन्म लहरतारा, जो कि काशी में है, वहाँ हुआ था। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? उत्तर है परीक्षा गुरु, जो कि श्रीनिवास दास वमत द्वारा रचित है। अगला प्रश्न है, हिंदी में आशु लिपि के जन्मदाता कौन है? उत्तर है हिंदी में आशु लिपि के जन्मदाता राधेलाल द्विवेदी जी हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक युग के चरण हैं, कौन है आधुनिक युग के चरण? उत्तर है रामधारी सिंह दिनकर जी को आधुनिक युग का चरण कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रिक भाषा समूह की भाषाओं को बोलने वालों को क्या कहा जाता है? उत्तर है किरात, किरात कहा जाता है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार, किस अनुच्छेद के अनुसार हिंदी भारत की राजभाषा है? उत्तर है अनुच्छेद 343 का पहला भाग।
अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा का प्रथम महाकाव्य, हिंदी भाषा का प्रथम महाकाव्य किसे कहा जाता है? उत्तर है पृथ्वीराज रासो को, जो कि चंद बरदाई की रचना है। पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बांगरू बोली का किस बोली से निकट संबंध है? उत्तर है खड़ी बोली से, खड़ी बोली से निकट का संबंध है बांगरू बोली का। अगला प्रश्न है, हिंदी के सर्वप्रथम गीत लेखक, सर्वप्रथम गीत लेखक कौन है? उत्तर है विद्यापति। अगला प्रश्न है, हिंदी खड़ी बोली के जन्मदाता, हिंदी खड़ी बोली के जन्मदाता किसे कहा जाता है? उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र को। अगला प्रश्न है, आधुनिक युग की मीरा, आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? उत्तर है महादेवी वर्मा जी को। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी कौन सी है? उत्तर है इंदुमती। अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक भाषाएं किस देश में बोली जाती हैं? सबसे ज़्यादा भाषाएं किस देश में बोली जाती हैं? उत्तर है भारत देश में। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार महादेवी वर्मा को किस रचना के लिए मिला था? उत्तर है यामा, यामा रचना के लिए मिला था। अगला प्रश्न है, मैला आंचल उपन्यास के लेखक कौन हैं? मैला आंचल उपन्यास के लेखक हैं फणीश्वर नाथ रेणु। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक लोगों द्वारा, भारत में सर्वाधिक लोगों द्वारा कौन सी भाषा बोली जाती है? इसका उत्तर है हिंदी भाषा, जो कि देवनागरी लिपि है, सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले को देश का प्रथम हिंदी साक्षर जिला, हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया है? किस जिले को? इसका उत्तर है नरसिंहपुर को। अगला प्रश्न है, देवनागरी लिपि, देवनागरी लिपि को राष्ट्र लिपि के रूप में कब स्वीकार किया गया था? कब स्वीकार किया गया था? इसका उत्तर है 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला प्रश्न है, हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? उत्तर है 14 सितंबर को। अगला प्रश्न है, भारत में संस्कृत माँ है, भारत में संस्कृत माँ है, हिंदी बहुरानी और अंग्रेजी नौकरानी किस महापुरुष के अनमोल वचन हैं? प्रस्तुत कथन किस महापुरुष के हैं? उत्तर है डॉक्टर कामिल बुल्के के।
अगला प्रश्न है, संविधान की आठवीं अनुसूची, संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल की गई चार नई भाषाएं कौन सी हैं? उत्तर है संथाली, मैथिली, बोडो और डोगरी। अगला प्रश्न है, रानी केतकी की कहानी की भाषा कौन सी है? रानी केतकी की कहानी की भाषा कौन है? इसका उत्तर है खड़ी बोली है। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश के योग से राजभाषा का जो साहित्य, राजभाषा का जो साहित्य रूप बना उसे कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है? उत्तर है डिंगल भाषा। अगला प्रश्न है, हिंदी की प्रथम, हिंदी की प्रथम पत्रिका कौन सी है? उत्तर है संवाद कौमुदी। अगला प्रश्न है, हिंदी की वर्णमाला में, हिंदी की वर्णमाला में कितने स्वर व कितने समस्वर हैं? इसका उत्तर है ग्यारह स्वर व तैतीस समस्वर हैं। अगला प्रश्न है, एक नार पिया को भानी, तन वाको सगरा ज्यों पानी, यह पंक्ति किस भाषा की है? प्रस्तुत पंक्ति की भाषा बताना है। इसका उत्तर है ब्रज भाषा। अगला प्रश्न है, संविधान की आठवीं अनुसूची के अनुसार, आठवीं अनुसूची के अनुसार कितनी भाषाओं को राजभाषा के रूप में संवैधानिक मान्यता प्राप्त है? कितनी भाषाओं को? इसका उत्तर है बाईस भाषाओं को। अगला प्रश्न है, हिंदी गद्य के प्रतिष्ठापक कौन है? हिंदी गद्य के प्रतिष्ठापक हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। अगला प्रश्न है, हिंदी के सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा है? हिंदी का सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र है सुधा वर्षन। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? इसका उत्तर है मैथिली शरण गुप्त। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम एकांकी कौन सा है? हिंदी का प्रथम एकांकी है एक घूंट, जो कि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालखंडों में, हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालखंडों में विभाजित किया गया है? इसका उत्तर है चार कालखंडों में विभाजित किया गया है। पहला है आदिकाल या वीरगाथा काल, दूसरा मध्यकाल या भक्ति काल, तीसरा उत्तर मध्यकाल या रीति काल और चौथा आधुनिक काल। अगला प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? ज्ञानपीठ पुरस्कार रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए मिला था? इसका उत्तर है उर्वशी के लिए।
अगला प्रश्न है, अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की जा रही है? अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई है? इसका उत्तर है भोपाल, मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है, भारतीय भाषाओं को कितने प्रमुख वर्गों में बांटा गया है? भारतीय भाषाओं को कितने प्रमुख वर्गों में बांटा गया है? उत्तर है चार प्रमुख वर्गों में। अगला प्रश्न है, देश का पहला राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? इसका उत्तर है देश का पहला हिंदी संग्रहालय आगरा में स्थापित किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, चीनी तिब्बती भाषा, चीनी तिब्बती भाषा समूह की भाषाओं के बोलने वालों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इसका उत्तर है निषाद। अगला प्रश्न है, हिंदी विषय पर प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले कौन थे? प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार हिंदी विषय पर पाने वाले थे सुमित्रा नंदन पंत जी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रेमचंद की एक रचना है? प्रेमचंद की कोई एक रचना का नाम बताना है। इसका उत्तर है पंच परमेश्वर। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक बोला जाने वाला भाषाई समूह कौन सा है? इसका उत्तर है इंडो आर्यन भाषाई समूह। अगला प्रश्न है, जो जिण शासन, जो जिण शासन भासियौ सो मई कइयौ सारू, जो पालई सई भाऊ, करी सो तारी पावई पारू। इस दोहे के रचनाकार का नाम क्या है? इसका उत्तर है देवसेन। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे कम बोला जाने वाला भाषाई समूह कौन सा है? इसका उत्तर है चीनी तिब्बती। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम पत्र कौन सा है? प्रथम पत्र कौन सा है? इसका उत्तर है उतंड मार्तंड, जो कि एक साप्ताहिक पत्र था। अगला प्रश्न है, मैथिली किस राज्य की राजभाषा है? इसका उत्तर है बिहार की। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो ने जिन मुकरियों, पहेलियों और दो सुखनों की रचना की है, जो दो सुखनों की जो रचना की है उसकी मुख्य भाषा क्या है? इसका उत्तर है खड़ी बोली। अमीर खुसरो ने सबसे ज़्यादा खड़ी बोली का यूज़ किया है। अगला प्रश्न है, हिंदी के प्रथम कवि कौन है? इसका उत्तर है सिद्ध सरहपा, नौवीं शताब्दी, जो कि हिंदी के प्रथम कवि माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, कलम का सिपाही किसे कहा जाता है? कलम का सिपाही उपनाम से किसे जाना जाता है? इसका उत्तर है मुंशी प्रेमचंद को।
अगला प्रश्न है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के उस इतिहास ग्रंथ का नाम बताना है जिसमें मात्र आदिकालीन हिंदी साहित्य संबंधी सामग्री संग्रहित है। कौन सा है इतिहास ग्रंथ? इसका उत्तर है हिंदी साहित्य का आदिकाल। हिंदी साहित्य का आदिकाल। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने त्रिवेणी त्रिवेणी में किन तीन महाकवियों की समीक्षाएं प्रस्तुत की हैं? इसका उत्तर है सूरदास, तुलसीदास और जायसी की। अगला प्रश्न है, देवताओं की लिपि किसे कहा जाता है? देवताओं की लिपि किसे कहा जाता है? उत्तर है देवनागरी लिपि को। अगला प्रश्न है, निरुत्तर निरुत्तर शब्द का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? उत्तर है निः धन उत्तर। अगला प्रश्न है, डोगरी भाषा मुख्य रूप से कहाँ बोली जाती है? डोगरी भाषा मुख्य रूप से कहाँ बोली जाती है? उत्तर है जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न है, बैताल पच्चीसी के रचनाकार कौन हैं? बैताल पच्चीसी के रचनाकार हैं सूरती मिश्र। अगला प्रश्न है, दोहा कोश के रचयिता कौन है? उत्तर है दोहा कोश के रचयिता हैं सरहपा। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किन दो प्रमुख तथ्यों को, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किन दो प्रमुख तथ्यों को ध्यान में रखकर हिंदी साहित्य के इतिहास के कालखंडों का नामकरण किया है? किन दो मुख्य तत्वों को? उत्तर है ग्रंथों की प्रचुरता एवं ग्रंथों की प्रसिद्धि। अगला प्रश्न है, वीरों का कैसा हो वसंत कविता के रचयिता कौन है? उत्तर है सुभद्रा कुमारी चौहान। अगला प्रश्न है, इनमें किस नाटककार ने अपने नाटकों के लिए रंगमंच को अनिवार्य नहीं समझा है? किस नाटककार ने रंगमंच को अनिवार्य नहीं माना है? उत्तर है जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है, मनुष्यत्व की सामान्य भावना को आगे करके निम्न श्रेणी की जनता में आत्मगौरव का भाव जगाने वाले सर्वश्रेष्ठ कवि कौन थे? उत्तर है कबीरदास।
अगला प्रश्न है, लहरें व्योम चूमती उठती, चपलाएं असंख्य नाचती, पंक्ति जयशंकर प्रसाद के किस रचना का अंश है? इसका उत्तर है कामायनी। अगला प्रश्न है, बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? उत्तर है जयपुर नरेश जय सिंह के। अगला प्रश्न है, जो अपनी जान खपाते हैं, जो अपनी जान खपाते हैं उनका हक उन लोगों से ज़्यादा है जो केवल रुपया लगाते हैं। यह कथन गोदान के किस पात्र द्वारा कहा गया है? किस पात्र द्वारा कहा गया है? इसका उत्तर है महतो द्वारा। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास के, हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक का नाम क्या है? उत्तर है गारसा दा तासी। अगला प्रश्न है, आंसू जो कि एक काव्य है के रचयिता कौन है? उत्तर है जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है, त्रिपुरा की राजभाषा है, त्रिपुरा की राजभाषा क्या है? उत्तर है बांग्ला। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यंग लेखक है? किसी एक व्यंग लेखक का नाम बताना है। इसका उत्तर है हरिशंकर परसाई। अगला प्रश्न है, व्यवस्था प्रियता और विद्रोह का विलक्षण संयोग किस प्रयोगवादी कवि में सबसे अधिक मिलता है? किस प्रयोगवादी कवि में सबसे अधिक मिलता है? उत्तर है अज्ञेय में। अगला प्रश्न है, प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है लल्लू लाल जी। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य में हालावाद के प्रवर्तक कौन हैं? हिंदी साहित्य में हालावाद के प्रवर्तक हैं हरिवंश राय बच्चन। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इनमें एक ऐसा कवि है जिसका वियोग वर्णन वियोग वर्णन के लिए ही है, परिस्थिति के अनुरोध से नहीं। वियोग वर्णन वियोग वर्णन के लिए ही है, परिस्थिति के अनुरोध से नहीं। उत्तर है कबीर दास। अगला प्रश्न है, निशा निमंत्रण के रचनाकार कौन है? उत्तर है हरिवंश राय बच्चन जी। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का अतीत भाग एक के लेखक का नाम क्या है? इसका उत्तर है डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र।
अगला प्रश्न है, नमक का दरोगा। नमक का दरोगा कहानी के लेखक कौन है? उत्तर है मुंशी प्रेमचंद। अगला प्रश्न है, प्रभात फेरी जो कि एक काव्य है के रचनाकार कौन है? उत्तर है नरेंद्र शर्मा जी। अगला प्रश्न है, प्रेम लक्षणा भक्ति। प्रेम लक्षणा भक्ति को किस भक्ति शाखा ने अपनी साधना का मुख्य आधार बनाया है? इसका उत्तर है कृष्ण भक्ति शाखा ने। अगला प्रश्न है, हरिश्चंदी हिंदी। हरिश्चंदी हिंदी शब्द का प्रयोग किस इतिहासकार ने अपने इतिहास ग्रंथ में किया है? किस इतिहासकार ने किया है? इसका उत्तर है रामचंद्र शुक्ल जी ने किया है। अगला प्रश्न है, किस आलोचक ने अपना कौन सा आलोचना ग्रंथ लिखकर हिंदी के स्नातकोत्तर कक्षाओं के पाठ्यक्रम में आलोचना के अभाव को पूरा करने का सर्वश्रे सर्वप्रथम सफल प्रयास किया? किसने आलोचना के अभाव को पूरा करने का सर्वप्रथम सफल प्रयास किया था? उत्तर है श्याम सुंदर दास जी ने। कौन सा आलोचना ग्रंथ का? साहित्य लोचन ग्रंथ था। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश की राजकीय भाषा क्या है? उत्तर है आंध्र प्रदेश की राजकीय भाषा है तेलुगु। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस में प्रधान रस के रूप में किस रस को मान्यता दी गई है? किस रस को मान्यता मिली है? इसका उत्तर है भक्ति रस को। अगला प्रश्न है, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? इसका उत्तर है कालिदास जी को। अगला प्रश्न है, साहित्यकार अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है? साहित्यकार अज्ञेय जी का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अगला प्रश्न है, अतीत के चलचित्र। अतीत के चलचित्र के रचयिता कौन है? इसका उत्तर है महादेवी वर्मा जी। अगला प्रश्न है, पवित्रता की माप है मलिनता, सुख का आलोचक है दुख, पुण्य की कसौटी है पाप। यह कथन स्कंदगुप्त नाटक के किस पात्र का है? किस पात्र का है? इसका उत्तर है देवसेना पात्र का।
अगला प्रश्न है, जब उपमेय और उपमान में भिन्नता होने पर भी समानता स्थापित की जाए तब अलंकार होगा। कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है उपमा अलंकार। अगला प्रश्न है, उपमेय पर उपमान का निषेध रहित आरोप होने पर अलंकार होगा। कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है, लता भवन ते प्रकट भे ते ही अवसर दो भाई, निकले जनु जुग विमल विधु जलट पलटल बिल गाय में अलंकार कौन सा है? उत्तर है उत्प्रेक्षा अलंकार। सादृश्य के कारण उपमेय में उपमान का संशय हो वहां अलंकार होगा। कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है संदेह अलंकार। अगला प्रश्न है, उपमेय में संभावना की अभिव्यक्ति के शब्द हैं। उपमेय में संभावना की अभिव्यक्ति के शब्द हैं मानो, मनो, जानो। अगला प्रश्न है, उत्प्रेक्षा रूपक व उपमा से किस कारण अलग होता है? किस कारण से अलग होता है? संभावना के कारण। अगला प्रश्न है, एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभाव संभावना की जाती है। एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना की जाती है, एक वस्तु को दूसरी वस्तु मान लिया जाता है, उसमें कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है वस्तुत्प्रेक्षा अलंकार। अगला प्रश्न है, जब सादृश्य के कारण उपमेय में उपमान का भ्रम हो तो कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है भ्रांतिमान अलंकार। अगला प्रश्न है, सौंदर्यमलंकार उक्ति किसकी है? सौंदर्यमलंकार उक्ति किसकी है? आचार्य वामन जी की। अगला प्रश्न है, किसी प्रस्तुत वस्तु की उसकी किसी विशेष गुण, क्रिया, स्वभाव आदि की समानता के आधार पर अन्य अप्रस्तुत से समानता स्थापित की जाए तो वहां कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है उपमा अलंकार। अगला प्रश्न है, जब उपमा में एक उपमेय के अनेक उपमान हो तो कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है मालोपमा अलंकार। मालोपमा अलंकार। अगला प्रश्न है, उपमेय में उपमान की संभावना को अलंकार कहते हैं। कौन सा अलंकार? उत्प्रेक्षा अलंकार। अगला प्रश्न है, लागत लाज लगाम नहीं, नैक ना गहत मरो, होत तो ही लखी बाल के, दृग तुरंग मुँह जोर में। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्तर है रूपक अलंकार। अगला प्रश्न है, घिर रहे थे घुंघराले बाल, अंश अवलंबित मुख के पास, नील घन शावक से सुकुमार, सुधा भरने को विधु के पास। प्रस्तुत पंक्ति में अलंकार होगा उत्प्रेक्षा अलंकार। अगला प्रश्न है, अनेक अर्थों का बोध कराने वाला, अनेक अर्थों का बोध कराने वाला एक शब्द कविता में होता है, उसे कौन सा अलंकार कहते हैं? उत्तर है श्लेष अलंकार। अगला प्रश्न है, अलंकारों की निश्चित परिभाषा दी है, किसने दी है? उत्तर है दंडी ने काव्य दर्श में, काव्यादर्श में। अगला प्रश्न है, शब्दालंकार के भेद कितने हैं? उत्तर है आठ भेद हैं। अगला प्रश्न है, यमक अलंकार, यमक अलंकार कौन सा होता है? परिभाषा बताना है। जहां एक शब्द एक से अधिक बार आए और हर बार उसका अर्थ भिन्न हो, वहां यमक अलंकार होता है। अगला प्रश्न है, अलंकार के भेद कितने होते हैं? उत्तर है शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार, तीन भेद। अगला प्रश्न है, जहां वास्तव में विरोध ना होने पर भी किंचित विरोध का आभास हो, वहां कौन सा अलंकार होता है? उत्तर है विरोधाभास अलंकार। अगला प्रश्न है, प्रकृति पर मानव व्यवहार का आरोप किया जाता है, वहां कौन सा अलंकार होता है? इसका उत्तर है मानवीकरण अलंकार। अगला प्रश्न है, मेघमय आसमान से उतर रही वह संध्या सुंदरी परिसी, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? मानवीयकरण अलंकार है। अगला प्रश्न है, जहां बिना कारण या विपरीत कारण के रहते कार्य होने का वर्णन हो, वहां कौन सा अलंकार होगा? उत्तर है विभावना अलंकार। अगला प्रश्न है, आली पास पौड़ी भले मोही किन पौड़न देत, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा काव्य दोष है? उत्तर है ग्राम्यत्व दोष। अगला प्रश्न है, काव्य में पद दोष कितने होते हैं? उत्तर है सोलह। अगला प्रश्न है, अर्थ दोष कहते हैं, अर्थ दोष किसे कहते हैं? उत्तर है जहां शब्द दोष का निराकरण हो, जहां शब्द दोष का निराकरण हो जाए फिर भी दोष बना रहे, वहां अर्थ दोष होता है। अगला प्रश्न है, मुनि तापस जिनते दुख लही, ते नरेश बिनु पावक दही। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इसका उत्तर है विभावना अलंकार। अगला प्रश्न है, वाक्य में यथा स्थान वाक्य में यथा स्थान क्रम पूर्वक पदों का न होना दोष है। कौन सा दोष है? अक्रमत्व दोष। अगला प्रश्न है, अक्रमत्व का उदाहरण है। सीता जू रघुनाथ को अमल कमल की माल, पहराई जनु सबन की हृदयावली भूपाल। अगला प्रश्न है, दुष्क्रमत्व दोष होता है, कहाँ होता है? जहाँ लोक और शास्त्र के विरुद्ध, जहाँ लोक और शास्त्र के विरुद्ध क्रम से वस्तु का वर्णन हो। अगला प्रश्न है, लोचन नीरज से यह देखो अश्रु नदी बह आई में कौन सा अलंकार है? उत्तर है विभावना अलंकार। अगला प्रश्न है, श्रुति कटुत्व दोष किस वर्ग में आता है? उत्तर है शब्द दोष में। अगला प्रश्न है, काव्य में लोक व्यवहार में काव्य में लोक व्यवहार में प्रयुक्त शब्दों का प्रयोग दोष है। कौन सा दोष है? ग्राम्यत्व दोष। अगला प्रश्न है, शब्द का अर्थ बड़ी खींचतान करने पर, शब्द का अर्थ बड़ी खींचतान करने पर समझ में आता है उस दोष को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? क्लिष्टत्व दोष। अगला प्रश्न है, वेद नखत ग्रह जोरी अरघ करी सोई बनत अब खात। प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा का कौन सा दोष है? उत्तर है क्लिष्टत्व दोष। अगला प्रश्न है, महाकाव्य में खंड या सर्ग होते हैं, कितने होते हैं? आठ और अधिक। अगला प्रश्न है, प्रबंध काव्य वनस्थली है तो मुक्तक काव्य गुलदस्ता है, यह उक्ति किसने कही? उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कही। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए Tayari Karlo चैनल को। अगली वीडियो में हम ऐसे ही कुछ और महत्वपूर्ण वीडियो, महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आएंगे। दोस्तों, आप हमें सजेशंस देते रहिए। Thank you for watching this video.